Subscribe to my YouTube channel for a range of fun content and hit the bell icon so you never miss an update. दोस्तों, आप में से बहुत व्यूअर्स ने पूछा है कि क्यों मैंने कभी सीरियसली एक्टिंग ट्राई नहीं किया। यह भी पूछा है कि क्या मैंने कभी मूवीज में एक्टिंग करने का सोचा है, और बहुतों ने यह भी कहा है कि अगर आप हिंदी फिल्मों में आओगे तो हमें बड़ी खुशी होगी। शुक्रिया दोस्तों। इस पे मैंने एक वीडियो बनाया था लॉकडाउन के पहले, जो आप यहां देख सकते हो। मगर क्योंकि यह सवाल अभी भी आता है मेरे वीडियोस के कमेंट सेक्शन में, तो मैं याद कर रहा था कुछ दिन पहले एक फिल्म जिसमें मैंने लीड रोल निभाया। फिल्म का नाम है alex hindustani, जिसकी शूटिंग मध्य प्रदेश में हुई थी दिसंबर 2010 और जनवरी 2011 के बीच। इस फिल्म के कलाकार हैं मरहूम Om Puri साहब और मेरे पिता tom alter, Yashpal Sharma ji, Kulbhushan Kharbanda ji, Govind Namdev ji, Sushmita Mukherjee ma'am, raja bundela ji, Teertha Murbadkar, Gulki Joshi और ब्रैंडन हिल। फिल्म के संगीतकार श्री उत्तम सिंह हैं, जिन्होंने दिल तो पागल है और गदर जैसी सुपरहिट एल्बम्स कंपोज किए। और सिनेमाटोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर थे मरहूम राजेश जोशी साहब, जिन्होंने अपने करियर में धारावी और सर्कस शूट की। अफसोस की बात है कि यह पिक्चर alex hindustani कभी रिलीज नहीं हुई आज तक। उम्मीद है कि एक दिन होगी। वैसे आप इसकी ट्रेलर यहां देख सकते हो। इस फिल्म के निर्देशक हैं raja bundela जी और यह फिल्म 1925 से जुड़ी घटनाओं पर आधारित है, जब ब्रिटिश सरकार भारत पर राज कर रही थी। यह एक लव स्टोरी है और एक पॉलिटिकल थ्रिलर भी, कि कैसे एक ब्रिटिश जनरल का बेटा अपने पिता से इंग्लैंड से हिंदुस्तान आता है और फिर जो उसके साथ होता है वो इस फिल्म की कहानी बन जाती है। कमाल की स्क्रिप्ट है दोस्तों, इसमें ड्रामा है, एक्शन है, रोमांस है, इमोशंस हैं और मुझे एलेक्स एडवर्ड्स के किरदार निभाने में बहुत मजा आया। ये मेरी पहली feature film थी और इसे मैंने अपने क्रिकेट जर्नलिज्म करियर के बीच शूट किया था, कुछ एक महीने निकाल के। मेरा ये फिल्म करने का मेन कारण था अपने फादर और Om Puri साहब के साथ काम करना। ओम जी की एक्टिंग के बारे में जितना कहो वो तो कम ही है, और जब मैंने सुना कि फिल्म में ज्यादातर मेरे सीन्स उनके साथ हैं तो मुझे हां कहने में आसानी हुआ। उनका किरदार मुंशी प्यारे लाल सुमन मेरे फादर के किरदार जनरल एडवर्ड्स के पर्सनल असिस्टेंट है, और जब मेरा कैरेक्टर एलेक्स इंडिया पहुंचता है तो प्यारे लाल सुमन को मेरी देखभाल की जिम्मेदारी सौंपी जाती है और वहां से शुरू होती है उन दो किरदारों के बीच एक रिश्ता, बाप बेटे जैसा, और फिर कहानी में ट्विस्ट।
इस फिल्म की शूटिंग पन्ना मध्य प्रदेश में हुई थी और मेरा पहला सीन मेरे फादर के साथ था। शायद raja bundela जी ने यह सोचा होगा कि इस इनएक्सपीरियंस एक्टर को अपने पिता के साथ अगर पहले शॉट कराएंगे तो ये रिलैक्स्ड होंगे, <laughs> मगर उल्टा इससे मुझे और टेंशन हुआ। खैर, किसी भी तरह मैंने अपने लाइंस याद किए और ज़्यादा रीटेक दिए बगैर शुरू के दो तीन सीन्स हो गए, जो कि एक असली महाराजा के महल में शूट हुए थे। अच्छा लगा अपने फादर के सामने एक्टिंग करके और उन्होंने मेरा हौसला बढ़ाया यह कहकर कि तुम बस नेचुरल रहना। उन शुरुआत के सीन्स के बाद ओम जी के साथ एक्टिंग करना, वो भी मेरी पहली फिल्म में, सोचिए कितना टेंशन में था मैं। ओम जी मेरे कुछ चार पांच दिन बाद पहुंचे लोकेशन पे और इस बीच मेरे फादर वापस मुंबई गए थे कुछ और काम से। रात के कुछ आठ बजे थे जब वैनिटी वैन पे किसी ने खटखटा के बोला कि ओम जी सेट पे आए हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। मैं जल्दी से वैन से उतरा और उनके पास गया। वो मुंशी के कैरेक्टर में थे और एक शॉट देख रहे थे। शॉट के बाद उन्होंने मेरी तरफ मुड़ा और मुस्कुराते हुए कहा, my God, you look just like Tom when I saw him the first time in the seventies. और ओम जी मुझसे गले लगे। उसके बाद दोस्तों मैंने ओम जी के साथ काफ़ी सीन्स किए, आउटडोर लोकेशंस पे, इंडोर लोकेशंस पे, कुछ सीरियस सीन्स, कुछ इमोशनल, कुछ हंसी मजाक के। बहुत कुछ सीखने को मिला, जैसे कि नेचुरल रहना, इम्प्रोवाइजेशन करना डायलॉग्स के, कहाँ आवाज़ को जोर देना है, कहाँ कम करना है, कहाँ पॉज देना है। ओम जी बड़े नॉर्मल रहे थे मेरे साथ, कभी भी मुझे एक फर्स्ट टाइमर होने के एहसास नहीं दिलाए उन्होंने, और मैं उनका आभारी रहा इस पूरे समय। ऑफ स्क्रीन हम सब ने कुछ मज़ेदार पल भी बिताए। जिस होटल में हम एक्टर्स ठहरे थे, ओम जी का कमरा मेरे सामने था। शाम को उनके साथ बैठना, कभी कभार ड्रिंक पीना, उनके कहानियां सुनना, उनके चुटकुले और फिर उनका खाना पकाने का शौक। पहली शाम को ओम जी सीधे होटल के रसोई में गए और हेड कुक के कंधे पे हाथ रख के पूछा, क्या बना रहे हो? <laughs> और फिर उनकी सहायता की। और फिर अगले दिन ओम जी पैदल मार्केट गए और सब्जी लेके आए और इस शाम को उन्होंने सरसों की साग बनाई। बहुत ही टेस्टी था उनके हाथ का खाना। जब शूटिंग के बीच क्रिसमस आया तो एक दिन छुट्टी मिली थी हम सबको, और ओम जी ने होटल के स्टाफ से एक छोटा सा प्लास्टिक का पेड़ मंगवाया और उस पर रुई लगाया और उसी रुई से एक नकली दाढ़ी लगा के कहा, देखो मैं सांता क्लॉज हूं। दिल के बहुत अच्छे थे ओम जी। शूटिंग के बाद जब भी वो किसी काम से दिल्ली आते थे तो मुझे कॉल करते थे। एक बार जब उनकी शूटिंग इंडिया हैबिटेट सेंटर में थी, उन्होंने कॉल किया और पूछा, ओए एलेक्स, तू दिल्ली में कहाँ रहता है, आऊं तेरे घर? तो मैंने कहा, नहीं सर, मैं नोएडा में रहता हूं, आप आइए, मैं आपको पिक कर लूंगा होटल से। तो नोएडा सुन के ओम जी ने अपने अंदाज में फौरन कहा, नोएडा नहीं नहीं रहने दे।
वो मुझे कॉल करते थे जब भी उनको मेरे फादर से बात करनी होती थी, क्योंकि मेरे फादर कभी मोबाइल फ़ोन नहीं रखते थे। ओए अंग्रेज की औलाद, तेरा बाप मोबाइल फ़ोन क्यों नहीं खरीदता? He would start his conversation and we would laugh together like good friends. दोस्तों, इस फिल्म में Yashpal Sharma जी, कुलभूषण खरबंदा जी और गोविंद नामदेव जी भी थे। मेरे तीन सीन्स हैं यशपाल जी के साथ और तीनों में एक्शन, ज़बरदस्त एक्शन। एक काफ़ी लंबी सीन में यशपाल जी मुझे पीछे से अटैक करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि मैं उनकी बहन, जो कि फिल्म की हीरोइन है, उनके साथ में छेड़खानी कर रहा हूं, जबकि मैं उनको एक कुएं में गिरने से बचाता हूं। दोस्तों, उस सीन में बहुत मारपीट होती है और डायरेक्टर के कट बोलने के बाद यशपाल जी ने मुझे कहा कि दोस्त, तुमसे मार खाने में बहुत मज़ा आया और मुझे बहुत अच्छा लगा ये इतने बड़े एक्टर से ये सुन के। गोविंद जी के साथ मेरा एक ही सीन था जहां एक बड़ा खुलासा होता है। उस सीन से पहले जब रिहर्सल हो रही थी तो गोविंद जी ने मुझसे अकेले में कहा, तुम्हारा बहुत अहम किरदार है, उम्मीद करता हूं तुम इसे पूरी शिद्दत से अदा करोगे। अच्छा लगा मुझे ये सुन के उनसे। कुलभूषण जी के साथ कोई सीन नहीं थे मेरे, पर एक फुल डे आउटडोर शूट के दौरान मैंने काफी समय बिताया उनके साथ और उन्होंने मुझे बताया कि कैसे वो मुंबई आए, क्या-क्या नौकरियां की एक्टिंग के अलावा और अपने स्कूल डेज के बारे में, थिएटर के बारे में। इतने बड़े कलाकार के साथ कीमती समय बिताना अच्छा लगा मुझे। raja bundela जी के साथ भी मेरे दो सीन्स थे। उन्होंने फिल्म में चंद्रशेखर आजाद का रोल प्ले किया और भागियों के साथ जो सीन्स थे वो काफी जबरदस्त थे। मैंने alex hindustani दो बार देखी है दोस्तों। पहले 2013 में जब उस समय के प्रेसिडेंट श्री प्रणब मुखर्जी के लिए खास राष्ट्रपति भवन में एक स्क्रीनिंग हुई थी। स्क्रीनिंग के बाद उन्होंने हाथ मिला के मुझसे कहा, वेल डन एलेक्स। और फिर 2016 में जब एक और स्क्रीनिंग हुई थी यहां दिल्ली में, वो आखिरी मुलाकात थी ओम जी से। जब प्रेस के लिए वो फोटोज खींच रहे थे तो ओम जी ने मुझे देखा और कहा, ओए इधर आ, क्यों पीछे खड़ा है, तू तो फिल्म का हीरो है। एक अच्छी शाम बिताई हम सबने उसके बाद। और फिर 3 महीने बाद खबर आई कि ओम जी गुजर गए। बहुत बहुत दुख हुआ। और उसी साल मेरे पिता भी गुजर गए। मुझे यकीन है कि दोनों ओम जी और मेरे पिता ऊपर बैठ के देख रहे हैं मुझे। दोनों अच्छे दोस्त थे और हमेशा एक दोनों की खींचातानी करते थे। आज भी कर रहे होंगे ऊपर बैठ के। तो दोस्तों, ये थे कुछ किस्से मेरी पहली फिल्म alex hindustani से। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। मिलेंगे जल्दी एक और वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद।